आगरा में सिकंदरा हाईवे पर गुरुद्वारा गुरु का ताल के सामने भीषण हादसा हुआ। तेज रफ्तार ट्रक ने सवारियों से भरे ऑटो को रौंद दिया। ऑटो में सवार पांच यात्रियों की घटनास्थल पर ही मौत हो गई और एक घायल हो गया। पुलिस ऑटो में फंसे शवों को बाहर निकालकर मोर्चरी भेज दिया है। घटनास्थल पर दुर्घटना में मृतक हुई एक महिला के परिजन भी घटनास्थल पर पहुंच रोने चिल्लाने लगे। बताते चले कि ऑटो आगे खड़े ट्रक और पीछे से आकर टक्कर मारने वाले ट्रक के बीच फंस गया। दर्दनाक दुर्घटना को देख वहां मौजूद लोगों की तो रूह कांप गई। घटना दोपहर करीब तीन बजे की है। सिकंदरा हाईवे स्थित गुरुद्वारा गुरु का ताल कट पर भगवान टॉकीज चौराहे की ओर से आने वाली यातायात रुका हुआ था। सिकंदरा रेलवे ओवरब्रिज और गुरुद्वारा से आने वाले वाहन हाईवे क्रॉस कर रहे थे। इसी दौरान ट्रांसपोर्ट नगर चौराहे की ओर से तेज रफ्तार राजस्थान नंबर के ट्रक ने ऑटो में जोरदार टक्कर मार दी। ऑटो आगे खड़े ट्रक में फंस गया। सवारियों की चीखने का भी मौका नहीं मिल सका। वह दोनों ट्रकों के बीच बुरी तरह से फंस गई। दुर्घटना के बाद चालक ट्रक छोड़कर भाग गया। हाईवे पर मौजूद राहगीरों ने सवारियों के शवों को बाहर निकालने का प्रयास किया। भीषण दुर्घटना में लोगों की मौत हो गई, जिसमें दो महिलाएं, दो पुरुष और एक बच्चा भी है। विशाल दुर्घटना में मरने वालों की अभी तक पहचान नहीं हो पाई है। उनके शिनाख्त के प्रयास किए जा रहे हैं। उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ ने बेसार दुर्घटना में करने वाले लोगों के प्रति अपनी संवेदनाएं व्यक्त की और गहरा दुख भी जताया है। वंदे भारत से राघवेंद्र सिंह की।